हेलो गाइस, आशा करता हूँ कि आप सब अच्छे होंगे और मेरे यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। तो जैसा कि पिछले वीडियो में हमने 10 रन प्रोग्राम के शॉर्टकट लर्न किए थे, ये वीडियो उसी वीडियो के दूसरा पार्ट है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप उसे ऊपर की ओर आई बटन पर क्लिक करके या डिस्क्रिप्शन में भी जो लिंक दिया गया है उसमें देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स, जैसा कि आपने पिछले वीडियो में 10 शॉर्टकट ट्रिक्स जो है वो हमने सीखी थी, लर्न की थी रन प्रोग्राम के बारे में, उस तो उसी के आगे हम ये कंटिन्यू करते हैं। देखिए, तो इलेवेंथ नंबर पे मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर आप कैलकुलेटर को ओपन करना चाहते हैं तो आपको रन प्रोग्राम में क्या शॉर्टकट लिखना होगा। तो देखिए, सबसे पहले आपको विंडो आर प्रेस करना है और उसके अंदर आप लिखिए C A L C calc. Calc आप जैसे लिखेंगे और ओके पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ पे कैलकुलेटर जो है वो ओपन हो जाएगा और इसमें आप कोई भी कैलकुलेशंस कर सकते हैं। देखिए, नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं। देखिए, ट्वेल्थ नंबर पे आप देख सकते हैं ओपन विंडोज़ सर्विसेज क्विकली। अगर आप विंडोज़ की सर्विसेज को देखना चाहते हैं तो उसके लिए आपको विंडो are करने के बाद यहाँ पर लिखना होगा सर्विसेज डॉट एम एस सी और फिर एंटर या फिर ओके पे क्लिक करना होगा। देखिए, तो यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ पे विंडोज़ की जितनी भी सर्विसेज आप एक्सेस कर रहे हैं ए टू जेड सारी सर्विसेज आप यहाँ पर देख सकते हैं। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं हम नेक्स्ट की तरफ। देखिए, थर्टीन नंबर पे आप देख सकते हैं open turn on off Windows feature quickly. अगर आप विंडोज़ के फीचर्स को ऑन या ऑफ करना चाहते हैं तो इसको अगर आप नॉर्मल तरीके से एक्सेस करेंगे तो आपको काफ़ी लंबी प्रोसेस होगी और कंट्रोल पैनल के काफ़ी अंदर ये ऑप्शन होता है। तो उसी को आप रन प्रोग्राम से डायरेक्टली यहाँ पर आप ऑप्शनल फीचर टाइप करके एक्सेस कर सकते हैं, ऑप्शनल फीचर्स, और एंटर दबा दीजिए, है ना। ऑप्शनल फीचर आपको टाइप करने के बाद एंटर प्रेस करना है। देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं, तो यहाँ पे सारे जो है वो प्रोग्राम आप ऑन या ऑफ यहाँ पर कर सकते हैं। तो ये भी काफ़ी काम का फीचर है। इसको अभी हम कैंसिल कर देते हैं। देखिए फिर हम नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट हमारे पास है ओपन ऐड और रिमूव प्रोग्राम क्विकली। अगर आप किसी प्रोग्राम को ऐड और रिमूव करना चाहते हैं, जैसे कि अनइंस्टॉल या ऐड करना चाहते हैं, तो आपको यहाँ पर टाइप करना होगा पहले लिखना होगा आपको control dot E X C, फिर स्पेस देकर app wiz dot C P L, control dot E X C space app wiz dot C P L. ये ध्यान रखना है कि इन दोनों के बीच में स्पेस है। कंट्रोल डॉट ई एक्स सी के बाद यहाँ पर स्पेस दिया है, एक बार आपको स्पेस देना है और फिर इसको आप लिखने के बाद ओके कर दीजिए। देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पर हम बिल्कुल जो है वो जहाँ से हम किसी प्रोग्राम को अनइंस्टॉल कर सकते हैं वहाँ पर हम आ चुके हैं डायरेक्टली। देखिए फिर हम नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं। देखिए फिफ्टीन नंबर पे हम मैं बता रहा हूँ आपको ओपन डिवाइस मैनेजर। अगर आप डिवाइस मैनेजर को ओपन करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको लिखना होगा dev M G M T dot M S C, dev M G M T dot M S C. देखिए आप यहाँ देख सकते हैं डिवाइस मैनेजर जो है वो ओपन हो गया है। डिवाइस मैनेजर एक्चुअल में क्या होता है कि ड्राइवर्स चेक कर सकते हैं हम यहाँ पर सारे कि प्रॉपरली सारे ड्राइवर इंस्टॉल्ड है कि नहीं, तो उसके लिए काम आता है। यहाँ आप देख सकते हैं ए टू जेड सारे ड्राइवर जो है वो दिखा रहा है। देखिए फिर हम आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट सिक्सटीन नंबर पे है टास्क मैनेजर। अगर आपको टास्क मैनेजर एक्सेस करना है तो आपको यहाँ पर लिखना होगा टास्क एम जी आर. यहाँ पर आपको T A S K task M G R type करके एंटर दबाना होगा। तो हम टास्क मैनेजर, देखिए आप देख सकते हैं टास्क मैनेजर के अंदर हम आ चुके हैं। यहाँ पे हम process, performance, app history, startup, user details और सर्विसेज, ये सारी चीज़ें जो हैं वो चेक कर सकते हैं। सारे परफॉर्मेंस क्राइटेरिया हम देख सकते हैं। देखिए नेक्स्ट हम देखते हैं सेवनटीन नंबर पे है चेक फॉर परफॉर्मेंस इश्यू। अगर आप अपने कंप्यूटर का परफॉर्मेंस चेक करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको यहाँ लिखना होगा रन प्रोग्राम में रेसमॉन, रेसमॉन लिख के आप ओके कर दीजिए। देखिए तो यहाँ पर आप अपने सीपीयू, मेमोरी, डिस्क और नेटवर्क, इन चारों पॉइंट्स को चेक कर सकते हैं। जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं ग्राफ के रूप में यहाँ पर सीपीयू की स्पीड और उसका यूसेज जो है वो बता रहा है। तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। फिर 18 नंबर पे हम देखते हैं instantly perform a search via your browser. अगर आपको डायरेक्टली कुछ चीज़ सर्च करना है गूगल क्रोम ब्राउज़र या किसी भी ब्राउज़र से, जैसे कि बाय डिफ़ॉल्ट गूगल क्रोम आपने सेट किया हुआ है, इंस्टॉल किया हुआ है, तो उसके लिए आपको विंडो are करना होगा। और देखिए विंडो are के अंदर आपको लिखना होगा क्रोम स्पेस, फिर डबल इन्वर्टेड कॉमा लगाकर क्वेश्चन मार्क लगाना होगा और उसके बाद आप अपनी वेबसाइट का नाम लिख सकते हैं।
जैसे मैंने यहाँ पर गूगल डॉट कॉम लिख दिया है और ओके पर क्लिक कर दिया है। देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये जो सेकंड पेज पे, सेकंड टैब जो खुलेगा उस पर आपकी साइट ओपन हो जाएगी। तो यहाँ पर हमने गूगल डॉट कॉम को सर्च किया था रन प्रोग्राम से, तो वो ओपन हो चुकी है। तो इस तरीके से आप अपनी किसी डायरेक्टली वेबसाइट पर जा सकते हैं रन प्रोग्राम से। अभी इसको हम क्लोज़ कर देते हैं। देखिए नेक्स्ट है हमारा 19 नंबर पे ओपन विंडोज़ मीडिया प्लेयर। तो विंडोज़ मीडिया प्लेयर के लिए आपको लिखना होगा W M player, W M player लिख के आप एंटर कर दीजिए। देखिए तो इस तरीके से विंडोज़ मीडिया प्लेयर आपका शॉर्टकट से ओपन हो जाएगा। फिर हम नेक्स्ट शॉर्टकट देखते हैं। देखिए ट्वेंटी नंबर पे है manage your disk, clean it and defrag it. अगर आप अपनी डिस्क को क्लीन करना चाहते हैं तो उसके लिए आपका शॉर्टकट अगला मैं बताने वाला हूँ। देखिए यहाँ पर आपको लिखना होगा, मैं आपको लिखना होगा क्लीन एम जी आर और एंटर दबाना होगा। तो यहाँ आप देख सकते हैं हम डिस्क क्लीनअप के अंदर आ जाएंगे और यहाँ पे आपसे पूछ रहा है कि आपकी ड्राइव सेलेक्ट कर लीजिए। जो भी आपकी ड्राइव या पार्टीशन को आप क्लीन करना चाहते हो सेलेक्ट करके आप आगे इसको ओके करके कंटिन्यू कर सकते हैं। तो अभी के लिए हम इसको एग्जिट कर देंगे। देखिए नेक्स्ट नंबर पे है ट्वेंटी वन नंबर पे एडजस्ट माउस सेटिंग। अगर आप डायरेक्टली माउस सेटिंग के अंदर जाना चाहते हैं, उसको एडजस्ट करना चाहते हैं, तो आपको रन प्रोग्राम में लिखना होगा main dot C P L, main dot C P L और ओके क्लिक करेंगे। देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं हम माउस की प्रॉपर्टीज़ में आ चुके हैं। यहाँ पे आप माउस डबल क्लिक की speed, button configuration, click lock और सारे pointer, pointer option, wheel option, hardware, mouse से रिलेटेड सारी चीज़ें आप यहाँ पर कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। देखिए फिर हम नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं आगे। ट्वेंटी टू नंबर पे है ओपन माइक्रोसॉफ्ट कॉन्फ़िगरेशन। अगर आप माइक्रोसॉफ्ट कॉन्फ़िगरेशन ओपन करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको टाइप करना होगा एम एस कॉन्फ़िग और एंटर करना होगा या ओके करना होगा। तो यहाँ आप देख सकते हैं आप एम एस कॉन्फ़िग के अंदर आ चुके हैं। यहाँ पे आप जनरल में स्टार्टअप सिलेक्शन ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं, नॉर्मल स्टार्टअप चाहिए या डायग्नोस्टिक या सेलेक्टिव स्टार्टअप। बूट सीक्वेंस देख सकते हैं, सर्विसेज देख सकते हैं, स्टार्टअप प्रोग्राम देख सकते हैं और टूल्स देख सकते हैं।
देखिए फिर हम नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट हमारा है ट्वेंटी थर्ड नंबर। अगर आपको अपने विंडोज़ सिस्टम में ग्राफिक कार्ड चेक करना है कि कौन सी कंपनी का और कितनी मेमोरी वो आपको प्रोवाइड कर रहा है, तो उसके लिए आपको यहाँ पर टाइप करना होगा D X D I A G, D X diag type करेंगे और एंटर दबाएंगे। देखिए यहाँ पर यह आ चुका है डायरेक्ट एक्स डायग्नोस्टिक टूल। तो यहाँ पर आप सिस्टम, डिस्प्ले, रेंडर, साउंड और इनपुट, ये सारी चीज़ें आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। और जैसा कि मैंने आपको बताया था कि डिस्प्ले कार्ड, अगर आपको ग्राफिक कार्ड चेक करना है तो आपको डिस्प्ले में जाना होगा। और यहाँ आप देख सकते हैं कि कौन सी कंपनी का हम ग्राफिक कार्ड और कितने जीबी का यूज़ कर रहे हैं। देखिए फिर हम नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं आगे। नेक्स्ट ट्वेंटी फोर्थ नंबर पे है ओपन डिस्क मैनेजमेंट विंडो। अगर आप हार्ड डिस्क को मैनेज करना चाहते हैं तो आपको विंडो are में डायरेक्ट टाइप करना होगा D I S K M G M T dot M S C. देखिए तो आप डायरेक्टली जो है वो डिस्क मैनेजमेंट के अंदर यहाँ आ जाएंगे और यहाँ से आप अपने डिस्क को मैनेज कर सकते हैं। यहाँ पे सारे पार्टीशंस आप देख सकते हैं। देखिए हम नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट और सबसे लास्ट ऑप्शन जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो है ओपन डिस्क डिफ्रेगमेंटर। अगर आप डिस्क डिफ्रेगमेंटर को ओपन करना चाहते हैं शॉर्टकट से तो यहाँ पर आपको लिखना होगा D F R G O I. देखिए D F R G O I लिखने से आपका डिस्क डिफ्रेगमेंटर जो है वो ओपन हो जाएगा और यहाँ पे आप अपनी जो भी इंटरनल पार्टीशंस है उसको डिफ्रेगमेंट कर सकते हैं, उनको एनालाइज कर सकते हैं, ऑप्टिमाइज़ कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में इतना ही। फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ। अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो इसको सब्सक्राइब ज़रूर करें और इसको लाइक और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।